Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी का mop up round 2 यानी जो bds और बीएससी नर्सिंग के लिए कंडक्ट हुआ था, उसकी मैं यहां पर आपको कैटेगरी वाइज कट ऑफ बताऊंगा, जिससे आप stray vacancy round के लिए प्लानिंग कर सकते हैं। ये जो कट ऑफ रही है bds और बीएससी नर्सिंग की, ये काफ़ी लो कट ऑफ रही है। तो हम यहाँ पर एक बार देख लेते हैं कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या रही है। उसके बाद में मैं आपको bds और बीएससी नर्सिंग का जो stray vacancy round है उसका शेड्यूल बताऊंगा। तो BDS all india quota open के लिए जब हम देखते हैं कट ऑफ, तो यूआर कैटेगरी की one lakh fourteen thousand six hundred forty two rank जिसके मार्क्स थे 468, उसको government डेंटल कॉलेज बेलेरी मिला है, जो कर्नाटका का कॉलेज है। इसके बाद ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो one lakh thirty four thousand seven hundred thirty rank पर जिसके मार्क्स थे 449, उसको जवाहरलाल नेहरू आईडीएस मणिपुर इम्फाल का मिला है, इम्फाल मणिपुर का मिला है, institute of dental sciences Jawaharlal Nehru. इसके बाद में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो one lakh thirty one thousand four hundred five rank जिसके मार्क्स थे 452, उसको जीडीसी यानी government डेंटल कॉलेज त्रिशूर मिला है। इसके बाद एससी कैटेगरी में two lakh fifty thousand eight hundred thirty nine rank जिसके मार्क्स थे 358, राजा मुतैया डेंटल कॉलेज मिला है तमिलनाडु का। इसके बाद एसटी कैटेगरी की बात करें तो four lakh fifty one thousand nine hundred twelve marks sorry rank पर जिसके मार्क्स थे 245, उसको government dental college Aurangabad Maharashtra का मिला है। तो ये तो थी bds की कट ऑफ। अब एक बार बीएससी नर्सिंग की कट ऑफ पर भी नज़र डाल लेते हैं all india quota के लिए। तो ओपन की two lakh twenty thousand twenty four rank जिसके मार्क्स थे 379, VMMC college of nursing Vardhman Mahavir Delhi का कॉलेज मिला है। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो two lakh fifty one thousand four hundred eighty rank पर जिसके 357 मार्क्स थे, उसको राजकुमारी अमृता कौर न्यू दिल्ली का कॉलेज मिला है। इसके बाद ईडब्ल्यूएस की बात करें तो three lakh seventy one thousand seven hundred forty five rank जिसके मार्क्स 285 थे, कॉलेज ऑफ नर्सिंग भोपाल मिला है। एससी कैटेगरी की बात करें तो three lakh eighty nine thousand eight hundred fifteen rank पर जिसके 276 मार्क्स थे, लेडी हार्डिंगे का college of nursing Lady Hardinge New Delhi मिला है। इसके बाद में बात करते हैं एसटी कैटेगरी की, तो eight lakh ninety six thousand two hundred eighty five rank जिसके हंड्रेड ट्वेल्व मार्क्स थे वो कॉलेज ऑफ नर्सिंग भोपाल का कॉलेज मिला है। तो ये कैटेगरी वाइज कट ऑफ थी mop up टू की। अब इसमें जो stray vacancy round होगा उसकी कट ऑफ और भी ज़्यादा लो जाएगी। तो इसमें ये इलेवन मई को इसका रिजल्ट आ जाएगा स्ट्रे वैकेंसी का। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि स्ट्रे वैकेंसी के लिए कोई न्यू registration नहीं होगा। इसमें स्ट्रे वैकेंसी के लिए कोई न्यू registration नहीं होगा और कोई फ्रेश चॉइस फिलिंग नहीं होगी। इसमें डायरेक्ट रिजल्ट आएगा इलेवन मई को। तो जिनको अभी mop up में seat नहीं मिली है, जो seat के ए, seat का वेट कर रहे हैं और जिनके जो मैंने कट ऑफ बताई है उससे डाउन मार्क्स हैं, तो उनको कॉलेज मिलने की संभावना है। इसमें जो इसकी रिपोर्टिंग रहेगी वो 15 मई लास्ट डेट है और यही लास्ट डेट bds के इस सेशन की कट ऑफ डेट है, यानी कि उसके बाद में bds में कोई admission नहीं होगा। तो ये जानकारी थी एमसीसी के second mop up और stray vacancy round BDS BSc nursing के लिए। बाकी अपडेट मिलते ही हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।